सुही गैस आईम कलुवा भाई एक सकेंड सफेदा भाई का फोन आ रहा है सुन कलुवा तेरे वाटसप पे एक आदमी का फोटो आया है उसको टपकाना है ओके सफेदा भाई हो जाएगा काम कुछ गरबर नहीं होना चाहिए ठीक है आफ फिकर मत करो हो जाएगा अच्छा इसी को टपकाना है चलो इतना कहने के बाद कलुवा दादा अपनी S2R लेके चले जाते है उस आदमी को टपकाने और कलुवा को सफेदा भाई ने ये भी बोला था कि वो सहर छोड़के भाग रहा है उसे जल्ली से मारना होगा इसके बाद कलुवा दादा अपनी S2R से सिधा रेलेवे स्टेशन पहुँच जाते हैं और फिर क्या हुआ आगे खुद कलुवा दादा से सुनिए अरे सफेदा भाई ने तो यहीं बोला था वो आदमी कहा है चलो ढूटते है उसको बहुत दिनों से किसी को मारा नहीं है बहुत दिनों बाद आज एक आदमी को मारने को मिलेगा चलो यह रहा क्यों बे भाई तिनको बहुत सहर छोड़के भागने के चुल्मची हुई है ना रुक तिनको बताता हूँ मैं बता क्यो सहर छोड़के भाग रहा था अरे कलवा भाई प्लीज भाई छोड़ दो ना यार मेरे को बहुत बड़ी गलती हो चुकी है मैं ये सहर छोड़ के चला जाओंगा इसके बाद ये मुझसे कोई गलती नहीं होगी मैं आपके हागे हाथ जोड़ता हूँ कलवा भाई उस आदमी का मडर करके वहाँ से निकल जाते हैं क्योंकि हर रेल्वे स्टेशन पे कैमेरा लगा होता है और कलुअ भाई कैमेरे के सामने उस आदमी की हत्या कर देते हैं इस लिए उनके पीछे पुलिस पढ़ जाते हैं पुलिस के घर को चारों तरफ से गेरली होती है तभी कलुए भाई अपना तोप निकालते हैं और पुलिस की कार को ब्लास्ट कर देते और फिर जैसे ही कलुआ भाई अपना टीवी ओन करते है तो उसमें न्यूज आती है कि दुनिया के जाने माने बहुत ही खतरना क्रिमिनल ने आज सुबह ही रेड़े इस्टेशन पे एक और आदमी का मर्डर कर दिया है लेकिन वो हत्यारा इस बात से अंजाद था कि कि सी सी टीवी केमरे के अंदर उसकी सारी वीडियो रिकॉर्ड हो चुक लेए इस्टेशन कर रही है जल्दी वो क्रिमिनल पकड़ा जाएगा अब क्या करो ये तो बहुत ही बड़ी प्राब्लम हो चुकी है एक मिनिट ये सफेदा भाई फिर से कॉल क्यों कर रहे हैं अरे वो कलुआ तेरे को बोला था ना काम अच्छे से करना चाहिए था अरे सफेदा भाई कलुआ क्यों बोल रहे हो थोड़ा इज्जस से नाम लो अरे हो चिरकूट तु दो लोगो को मारके अपने आपको कलुआ भाई बोलता है ना अरे हो सफेदा तुने कौन सी बहुत बड़ी काम कर लिया है तेरे सारे काम मैं ही करता हूँ अरे हो कलूआ तु बहुत बोल रहा है तेरे जुवान बहुत चल रही है जुवान भी नहीं मेरे हाथ भी चलते है तरे दिखाओ क्या आज तेरा आखरी दनै कलुआ आस तु मरेगा वह भी मेरे हाथों से अच्छा ऐसी बात है क्या रुक मैं तिर पास अभी आता हूँ देख लेते हैं को ने बड़ा गैंग्स्टर इतना कहने के बाद कलुआ भाई अपनी एस्टुआर लेके चले जाते हैं सफेदा भाई को मडर करने हैं अच्छा तो मेरी जबान बंद करेगा आजा देख लेते हैं अच्छा अच्छा तो इस तरीके से कलुआ भाई सफेदा भाई का मुर्डर कर देते हैं आगे क्या होगा जानने के लिए पार्टू जरूर देखें पार्टू जल्दी आएगा बाई